जीरे के दाम आने वाले दिनों में और बढ़ सकते हैं। जी हाँ, जीरे में लग सकता है महंगाई का तड़का और जीरा छू सकता है तीस हजार का स्तर। दरअसल जीरे की पैदावार में कमी के बीच export की भारी मांग ने जीरे की कीमतों को पहले ही इस साल करीब अस्सी से पिचासी फीसदी तक बढ़ा दिया है। बाजार के जानकारों का कहना है कि आने वाले महीनों में जीरा करीब बीस से पच्चीस फीसद तक अभी और महंगा हो सकता है। दरअसल पिछले तीन से चार सालों से जीरे की कीमतें एक सौ तीस से एक सौ पचास रुपये प्रति किलो की रेंज में बनी हुई थी। ऐसे में किसानों ने इस बार रबी सीजन में अधिक मुनाफे के लिए जीरे की जगह sarson जैसी दूसरी फसलों की खेती करना चुना। इसके अलावा इस साल जीरे की फसल के लिहाज से मौसम भी अनुकूल नहीं था, जिसकी वजह से जीरे की पैदावार पच्चीस फीसद से ज़्यादा घट चुकी है और यही वजह है कि हमें जीरे के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि जीरे की खेती अक्टूबर दिसंबर में शुरू होती है और इसकी कटाई फरवरी से अप्रैल के बीच की जाती है। गुजरात और राजस्थान जीरे की खेती के प्रमुख केंद्र हैं। ऊंझा Mandi में लगभग साठ फीसद जीरा राजस्थान से आता है, जबकि चालीस फीसदी हिस्सा गुजरात से आता है। उधर राजस्थान के जोधपुर, नागौर, जैसलमेर में जीरे की खूब खेती की जाती है। वहीं गुजरात के साबरकांठा, बनासकांठा, सौराष्ट्र और कच्छ के इलाकों में इसकी खेती की जाती है। दोनों राज्यों के किसान और व्यापारी अपनी फसल बेचने के लिए ऊंझा Mandi में जाते हैं। इस साल किसानों ने जीरे की खेती कम की और इसकी जगह उन्होंने sarson जैसे अधिक मुनाफा देने वाली रबी सीजन के दूसरी फसलों की खेती को चुना। एक अनुमान के मुताबिक गुजरात में इस साल किसानों ने तीन लाख हेक्टेयर से कुछ अधिक जमीन में जीरे की खेती की है, जबकि पिछले साल यह आंकड़ा चार लाख सत्तर हजार हेक्टेयर था। ऐसे ही राजस्थान में भी जीरे का बुआई एरिया इस साल बीस दशमलव दो पाँच फीसदी कम रहा है। दरअसल जीरे की खेती में मौसम का बड़ा हाथ होता है। मौसम में थोड़ा भी बदलाव इसके पैदावार को घटा सकता है। पिछले कई सालों से जीरे की कीमत डेढ़ सौ रुपये से नीचे बनी हुई थी। ऐसे में किसानों ने इस साल जीरे की जगह कॉटन, sarson, मूंगफली, सोयाबीन, धनिया आदि की खेती करने का फैसला किया। राजस्थान और गुजरात जैसे प्रमुख जीरा उत्पादक राज्यों में इस बार अच्छी मानसूनी बारिश हुई है। इसके अलावा इस साल जीरे की ऊंची कीमतों के कारण नए सीजन में जीरे की बिजाई बढ़ने के आसार दिखाई दे रहे हैं। मंडियों के अनुसार जीरे के भाव में अच्छी तेजी आने का अनुमान व्यक्त किया गया है। नई फसल शुरू होने से पहले जीरे के भाव तीन सौ रुपये प्रति किलो के पार जा सकते हैं। चालू सीजन के दौरान जीरे के उत्पादन में करीब एक तिहाई गिरावट आने के बाद से इसकी थोक कीमतें लगातार नए नए रिकॉर्ड कायम करती दिखाई दी हैं। इसी बीच समुद्री भाड़ा भी बीते कुछ समय के दौरान बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, जिससे निर्यात प्रभावित हुआ है। भारत के अलावा विश्व, टर्की और सीरिया में भी जीरा सबसे ज़्यादा उत्पादित किया जाता है। जीरा उत्पादन में अब अफगानिस्तान और ईरान भी चुनौती पेश करने लगे हैं।
ऐसे में बाजार जानकार मानकर चल रहे हैं कि जीरे की कीमतें जल्द ही तीस हजार के पार जा सकती हैं। Bureau report, Market Times T V.